Badnam Basti 1971 की बॉलीवुड ड्रामा फिल्म, जो प्रेम कपूर द्वारा निर्देशित है और हिंदी उपन्यासकार कमलेश्वर इसी नाम के उपन्यास। नितिन सेठी, अमर कक्कड़ और नंदिता ठाकुर अभिनीत। इसे अक्सर भारत की पहली समलैंगिक film ऐसा माना जाता था कि film खोई, लेकिन 2019 में एक प्रिंट मिला। उत्तर प्रदेश के मैनपुरी में स्थापित बदनाम बस्ती एक बस ड्राइवर सरनाम सिंह की कहानी बताती है, जो एक डाकू भी है। सरनाम बांसुरी को दूसरे डाकू द्वारा बलात्कार किए जाने से बचाता है। बांसुरी को उससे प्यार हो जाता है, लेकिन एक छोटे से अपराध के लिए उसे जेल हो जाती है। रिहा होने पर सरनाम बांसुरी को खोजता है, लेकिन वह नहीं मिलती है। फिर वह एक मंदिर में काम करने वाले शिवराज से मिलता है और उसे बस में क्लीनर के रूप में काम पर रखता है। दोनों शारीरिक और भावनात्मक रूप से घनिष्ठ हो जाते हैं। सरनाम का फिर से बंसुरी से सामना होता है, जो अब सरनाम के करीबी रंगीले के साथ रह रही है, जिसने उसे एक गांव के मेले में नीलामी में जीता था। बांसुरी सरनाम लौटने की इच्छा रखता है, लेकिन वह बांसुरी के प्रति अपनी लालसा और शिवराज के प्रति अपने प्यार से टूट जाता है। हालांकि शिवराज ने कमला से शादी कर ली। रंगीले, जो एक पुलिस मुखबिर है, को कानूनी मामलों में दोहरेपन के लिए दोषी ठहराया गया और जेल में डाल दिया गया। जैसे ही film खत्म होती है, सरनाम बांसुरी और उसके नवजात शिशु को अपने घर ले जाता है। बदनाम बस्ती का संगीत विजया राघव राव और उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा खान ने तैयार किया था। खान, जिन्होंने पहले भुवन शोम में राव के साथ काम किया था, ने film के लिए सजना काहे नहीं आए गाया। गीत वीरेंद्र मिश्रा और हरिवंश राय बच्चन के थे।